जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, जय हिंद दोस्तों। गुड मॉर्निंग, हैप्पी वाली गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? ज़बरदस्त, खास और झक्कास। उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे और अच्छे होने भी चाहिए। बच्चों, अभी मौसम ऐसा बदल रहा है, हम अप्रैल में चल रहे हैं और मौसम की चेंजिंग आ रही है, बदलाव आ रहा है। सुबह शाम ठंडक, दोपहर में गर्मी, रात में गर्मी। बच्चों ये जो मौसम बदल रहा है इसमें अपना ध्यान रखें, विशेषकर फीवर एन थ्री एच टू बच के रहें और अपनी पढ़ाई को लगातार बनाए रखें। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों, रोज हर रोज की तरह हमारा मॉक टेस्ट फिर से स्टार्ट हो चुका है। बावन मार्क हम 52 मॉक टेस्ट पर पहुंच गए हैं और टारगेट है हमारे 200 मॉक टेस्ट अंदर हम करने वाले हैं 5000 क्वेश्चन। कितने करने वाले हैं? 5000 क्वेश्चन, 5000 क्वेश्चन। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है 1276। दो व्यक्ति जिनके द्रव्यमान समान है, 3 मीटर ऊंची पर क्रम से 3 सेकंड और 2 सेकंड में चढ़ते हैं, उनकी शक्तियों का अनुपात बताइए। क्वेश्चन को पढ़ते ही माइंड में आ जाएगा पावर का रेशियो। पावर होती है होती है एनर्जी रिलेटिव बाई टाइम। तो अगर हम पावर का रेशियो निकालेंगे, पावर है M G H by time, दोनों का मास सेम है तो हमारे पास एम जी कट जाएगा, यहां से आ जाएगा power proportional to H upon, क्या आ गया। का रेशियो निकालना है बच्चों, तो P one upon P two बराबर आ जाएगा H one upon H two to T two upon T one. क्या रेशियो आ रहा है वहां पे? टी वन एच वन दे रखा है बच्चों, तो व्यक्ति द्रव्यमान समान है, 3 मीटर ऊंची पर, दोनों की हाइट भी समान है, लो कट गया, बच गया T two upon T one. है आपके पास दो सेकंड तीन, आंसर आ गया दो। हाइट भी दोनों की समान है 3 मीटर। ऐसे सिंपल क्वेश्चन आते हैं, आप आराम से कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 1277, 100 किग्रा द्रव्यमान का एक व्यक्ति लिफ्ट में खड़ा है, यदि लिफ्ट 8 मीटर पर सेकंड के एक्सेलरेशन से नीचे उतर रही है। बहुत ही प्यार से देखिए, ये क्वेश्चन दे रखा है, ये जो व्यक्ति है उसका मास है एम, नीचे की ओर जो फोर्स लग रहा है वो लग रहा है एम जी, और यदि ए एक्सेलरेशन से नीचे आया तो नीचे ऊपर की ओर है, जैसे ऊपर की ओर फोर्स लगता है एम, तो नीचे की ओर ए एक्सेलरेशन से व्यक्ति पर लगने वाला बल जो होगा, व्यक्ति पर लगने वाला जो बल होगा बल होगा न्यूटन के सेकंड लॉ से चलेगा। इसके लॉ से, न्यूटन के सेकंड लॉ से। न्यूटन का सेकंड लॉ नीचे से ऊपर फोर्स लगा रहा है, प्रतिक्रिया जिस फोर्स की बल होगी वैल्यू आएगी एम ए। एम कितना दे रखा है मेरे भाई? एम दे रखा है सौ के जी। एक्सेलेरेशन कितना दे रखा है? आठ। तो हो जाएगा बच्चों आठ सौ न्यूटन। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, जबरदस्त क्वेश्चन है, वैसे कोई नहीं। एक मिनट देखें, नेट फोर्स तो नहीं पूछ रहा है लगने वाला नेट फोर्स, कहीं ऐसा ना हो नेट फोर्स पूछ रहा हो, व्यक्ति पर फोर्स पूछ रहा है, परफेक्ट है। अगर ये रस्सी में तनाव पूछता, अगर ये रस्सी में टेंशन पूछता तो हम निकाल देते इसको M G minus M M G यानी दस माइनस ए यानी आठ, तो यानी आ जाता है एम इंटू टू। एम दे रखा था हमारे पास सौ, एम दे रखा था हमारे पास सौ क्रॉस टू, यानी कि दो सौ न्यूटन आ जाता रस्सी पर। बात आई बच्चों समझ में? ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। तो अभी व्यक्ति पर पूछा इसलिए नन ऑफ these answer है। क्वेश्चन बारह सौ अठहत्तर, एक वेग समय ग्राफ की ढाल किसको नोट करेगी? वेलोसिटी टाइम ग्राफ। देखो बच्चों ये हो गया वेलोसिटी और ये हो गया टाइम और ये बन गया ग्राफ। ढाल आएगी ऐसे, मैं खींचा गया टेंजेंट आएगा ऐसे, इसे कहते हैं एम, ये आएगा थीटा। यहां से अगर हम स्लोप निकालेंगे एम बराबर टेन थीटा, ये आता है परपेंडिकुलर यानी वेलोसिटी पर टाइम, आ जाएगा मीटर पर सेकेंड। इसे डिनोट करेगा बच्चों एक्सेलरेशन को डिनोट। ऐसे क्वेश्चन आते हैं बच्चों, किसे डिनोट करेगा? एक्सेलरेशन को डिनोट। क्वेश्चन नंबर बारह, one thousand two hundred eighty nine, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। किसी पिंड का वजन पृथ्वी के केंद्र में कितना हो जाएगा? देखो ये अर्थ है और अर्थ में यहां सेंटर पर जी का मान जीरो माना जाता है, जो वेट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा भाई? वेटलेस कंडीशन होगी असीमित। क्वेश्चन, प्रकाश में सबसे अधिक गति करेगा, प्रकाश की जो वेलोसिटी वो होती है speed of light vacuum upon refractive index N. N का जो मिनिमम मान रहेगा वहां पर, और इसका मिनिमम मान किसमें होता है? वैक्यूम में होता है। कहाँ होता है? वैक्यूम में। ये वैक्यूम में पाया जाता है, तो इसके आंसर दिले। अगला क्वेश्चन बारह सौ इक्यासी, यदि सोडियम धातु पर प्रकाश वैद्युत प्रभाव के लिए दहली तरंगदैर्ध्य पांच हजार एंगस्ट्रॉम का कार्यफलन क्या होगा? यदि सोडियम धातु पर प्रकाश वैद्युत प्रभाव के लिए दहली तरंगदैर्ध्य वेवलेंथ दे रखी है बच्चों, तो आपके लिए क्या पूछा है? कार्यफलन। वर्क फंक्शन जो होता है वो होता है बारह हजार चार सौ बटे पाँच हजार एंगस्ट्रॉम, और ये आएगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट। या फिर आपको जूल में ऑप्शन दे रखा हो, यहाँ से तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में एनर्जी आती है, यदि जूल में दे रखा हो तो two cross ten to the power minus के ट्वेंटी फाइव अपॉन पांच गुणा ten to the power minus का सात। समझ गए होंगे क्या किया, इस एंगस्ट्रॉम माइनस दस एंगस्ट्रॉम किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, मीटर में, क्योंकि याद रखिए ट्रिक होती है तो ये जूल में मिलेगा। अगर आप इसे यहाँ पे बारह हजार चार सौ लगा रहे हैं तो ये एंगस्ट्रॉम इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मिलेगा, और ये दो गुणा टेन पावर माइनस पच्चीस लगा रहे हैं और इसे मीटर में लगा रहे हैं, ये जूल में मिलता है। कैलकुलेशन करोगे तो पाँच चौक बीस, जीरो पॉइंट चार गुणा ten to the power minus के पच्चीस यानी माइनस के अठारह, ये हो जाएगा चार गुणा टेन टू द पावर सत्रह, चार गुणा टेन पावर माइनस सत्रह जूल, सत्रह के कितना, हाँ उन्नीस हो जाएगा ना, एक और बढ़ जाएगा, उन्नीस होगा बच्चा, बढ़ेगा तो पॉइंट हटाया है तुमने, लगाया नहीं है तो हटा दिया, इसलिए आ जाएगा आंसर बम्बई। क्वेश्चन नंबर बारह सौ बयासी, बारह सौ इक्यासी हो गया, बारह सौ बयासी। प्रकाश का अवरोध करने किनारों से मुड़ना। देखो बच्चों, अवरोधक किनारों से मुड़कर छायाचित्र क्षेत्रों में पहुंच जाना ही विवर्तन कहलाता है, डिफ्रैक्शन कहलाता है। प्रकाश का ज्यामितीय छाया क्षेत्रों में प्रवेश, वही चीज है, वही डेफिनेशन, दो भागों में पूछ, विवर्तन कहलाता है। प्रकाश जो होता है ना, प्रकाश छोटे छोटे पार्टिकल से टकराकर बिखर जाता है, इसे डिफ्रैक्शन यानी विवर्तन कहते हैं। और जब बिखरता है तो बिखर कर फिर कोने कोने में पहुंच जाता है, इसे डिफ्रैक्शन का नाम दिया गया। आ जाओ, सर्वश्रेष्ठ न्यूट्रॉन मंदक है भारी जल, सबसे अच्छा भारी जल होता है न्यूट्रॉनिक मंदक। नाभिकीय विखंडन की खोज किस वैज्ञानिक ने की? याद रखने वाला क्वेश्चन है, आप इसे याद रखें, याद रखो बच्चों इसको, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक मिनट भी आपका समय बर्बाद नहीं करता बच्चों में, सीधे क्लास को प्रॉपर प्रॉपर एक एक चीज समझ। नाभिकीय विखंडन की खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम ये था Otto Hahn and F Strassmann. अगला बच्चों, समस्थानिक यूरेनियम 235 और यूरेनियम 238 संबंध, इसने कहा है समस्थानिक के इस पे समान हो, का मतलब नंबर्स ऑफ प्रोटॉन बराबर नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर होंगे एंड एटॉमिक नंबर, अणु संख्या, अणु संख्या इसे आप कैपिटल एन कहते हैं, ये सब बराबर होंगे। समझ गए आप? एकदम परफेक्ट ध्यान रखिएगा, एकदम बराबर होंगे। अब बात करते हैं इसमें, इसमें 238, तो न्यूट्रॉनों की संख्या जो होगी इसमें तीन एक्स्ट्रा है, इसमें तीन एक्स्ट्रा है एक्स्ट्रा है न्यूट्रॉन। क्या है बच्चों? न्यू ऑप्शन देख लीजिए आपके, दोनों में न्यूट्रॉन समान है, गलत ऑप्शन। दोनों में प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन समान है, गलत ऑप्शन। तीसरा, दोनों में प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन समान है और न्यूट्रॉन, परंतु न्यूट्रॉन यूरेनियम 238 में 235 से 3 अधिक है। परफेक्ट आंसर सी, तो हम बोल रहे थे वही आंसर आ। समझ गए बच्चों? ऐसे क्वेश्चन आते हैं आप सभी के लिए, बेहतरीन क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस कण का द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन को समान होता है? इलेक्ट्रॉन के समान प्रोटॉन का नहीं होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का जो मास होता है ना, इलेक्ट्रॉन का जो मास होता है वो होता है 9.1 cross ten to the power minus का इकतीस के जी। ये इलेक्ट्रॉन का मास होता है बच्चों, जबकि प्रोटॉन का मास होता है 1.67 cross ten to the power minus के सत्ताईस के जी ये होता है। न्यूट्रॉनों का मास भी 1.66 cross ten to the power minus के सत्ताईस के जी। पॉजिट्रॉन, पॉजिट्रॉन का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन एंड होल, वो पॉजिट्रॉन कहते हैं, वो कहते हैं। और होल एक होल का मास के बराबर नहीं होता। न्यूट्रॉनो पॉजिट्रॉन, न्यूट्रॉनो पॉजिट्रॉन कह सकते हैं, बिल्कुल सही है ये वाला। न्यूट्रॉनों का मतलब तो न्यूट्रॉन होता है, न्यूट्रॉनों का मतलब तो कुछ होता ही नहीं, कुछ एसेंस ही नहीं, पार्टिकल होते हैं बस। इलेक्ट्रॉन के मास, इसको नाम दिया गया, इलेक्ट्रॉन के मास के बराबर आ गया। ये इलेक्ट्रॉन, पॉजिट्रॉन जो होता है वो इलेक्ट्रॉन का अपोजिट होता है। पॉजिटिव वाला 1.6 और टेन टू द पावर माइनस का 19 कूलम चार्ज होता है, और इसका जो मास होता है वो इलेक्ट्रॉन के मास के बराबर होता है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, इसलिए परफेक्ट है। तो पॉजिट्रॉन इलेक्ट्रॉन जैसा ही होता है, positive part of electron is called positron, याद रख लीजिएगा। Positive part of electron is called positron. 1288 नाभिकीय रिएक्टर में बोरोन छड़ें किस जाती हैं? बिल्कुल रोकने के लिए, रोकने के लिए रिएक्शन को। दिए गए ताप पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसों में ध्वनि वेग का अनुपात होगा। जो साउंड वेलोसिटी है ना, वो मीडियम जिसमें जा रही हो उसके मास पर डिपेंड करती है, वेट पर डिपेंड करती है। और sound velocity one upon root of mass ऐसे रहती है बच्चों। अगर वेलोसिटी किसकी निकालनी है, पहले हाइड्रोजन की, रेशियो किसके साथ निकालना है, ऑक्सीजन के। ये आ जाएगी बच्चों mass of oxygen, mass of oxygen बटे mass of hydrogen, mass of hydrogen. बच्चों मास ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का 8 होता है, आठ दूनी सोलह, सोलह तो हो गया ओ का, और ओ टू का हो जाएगा सोलह दूनी बत्तीस। हाइड्रोजन का बच्चों हो जाएगा 2, ये हो जाएगा बच्चों सोलह बटे एक, तो आ जाएगा चार अनुपात एक। तो किसका आ जाएगा बच्चों, four ratio one, four ratio one आ गया इसका रेशियो। 1290 ध्वनि गैस में ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है, तो साउंड वेव होती है ना, यहाँ ये व्यक्ति खड़ा है और ये साउंड बोल रहा है तो इस तरीके से साउंड जाती है।
ऐसे जाती है बच्चों, और इसे बोलते हैं हम लॉन्गिट्यूडनल, ऐसे गति कर रहे हैं, समझ रहे हैं आप, इसे क्या बोलते हैं, लॉन्गिट्यूडनल बोलते हैं। अगली बात, वहाँ के अच्छे अवशोषक जो होते हैं, गुड ऑब्जर्व जो होते हैं, वो गुड बेटर भी होते हैं, अच्छे उत्सर्जक भी होते हैं, याद रखिएगा। तो जितना अधिक ग्रहण कर सकता है वो उतना अधिक दे भी सकता है, याद रखिएगा। अगला, पूर्ण कृष्ण पिंड के लिए टोटली परफेक्ट ब्लैक बॉडी का जो कृष्ण का गुणांक होता है वो होता है बच्चों के, के का वॉल्यूम वन। वीन का नियम होगा, वीन का विस्थापन नियम बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों। वैज्ञानिक वीन बात कही, टेम्परेचर हमेशा वेवलेंथ के प्रोपोर्शनल पाया जाता है, टेम्परेचर प्रोपोर्शनल मीडियम वाली, इसलिए राइट ऑप्शन इज ए बच्चों ए। अगला, सूर्य का पृष्ठीय ताप है, यानी कि सरफेस टेम्परेचर ऑप्शन, सूर्य का अंदर वाला टेम्परेचर सरफेस की तुलना में कम होता है, याद रखिएगा। यहाँ पर टेम्परेचर जो है मैक्सिमम पाया जाता है, क्योंकि अंदर जो टेम्परेचर है वो मिनिमम पाया जाता है। बाहर का जो टेम्परेचर है अप्रोक्स 6000 केल्विन पाया जाता है, याद रखिएगा। सूर्य का एक्सटर्नल टेम्परेचर जो होता है सरफेस का 6000 एक्सटर्नल होता है, तो approx Celsius scale 25 degree centigrade, Fahrenheit पर इसका टेम्परेचर होगा। कभी भी बदलना हो आपको सेल्सियस से Celsius minus zero upon difference, Fahrenheit minus बत्तीस अपॉन डिफरेंस। इसने कहा है जीरो जीरो, पाँच से काट दो, दो से पांच बार और ये नौ बार, क्या आ जाएगा हमारे पास सेल्सियस कितना दे रखा है पच्चीस डिग्री सेल्सियस बटे फाइव गुणा नौ प्लस बत्तीस बराबर फारेनहाइट। पाँच यानी कितना दे रखा है पच्चीस बटे पाँच गुणा नौ कर दिया बत्तीस, पाँच से काट दोगे तो पांच बार, नौ पंजे पैंतालीस, नौ पंजे पैंतालीस, तो पैंतालीस प्लस बत्तीस, पैंतालीस प्लस बत्तीस हो जाएगा बच्चों सतहत्तर फारेनहाइट। क्या हो जाएगा बच्चों सतहत्तर फारेनहाइट हो जाएगा। तो राइट ऑप्शन बम्बई। क्वेश्चन नंबर बारह सौ छियानवे, जल का घनत्व किस टेम्परेचर पर अधिकतम होता है? तो डेंसिटी है ना मेरे भाई, ये टेम्परेचर, और यहाँ पर डेंसिटी ले लेते हैं, डेंसिटी घनत्व रो ले लेते हैं, इस तरीके से ग्राफ बनता है। ये जो चार डिग्री सेंटीग्रेड है यहाँ पे ये मैक्सिमम पाया जाता है, पर चार डिग्री सेंटीग्रेड पर जल का घनत्व मैक्सिमम पाया जाता है, रट के रखो। चार डिग्री सेंटीग्रेड से अगर आप ऊपर गए तो डेंसिटी घटती है, और चार डिग्री सेंटीग्रेड से बैक आए तो डेंसिटी, और चार डिग्री सेंटीग्रेड पर जो डेंसिटी की वैल्यू होती है वो होती है वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, या हम इसको लिख सकते हैं ten to the power three K G per metre cube. M K S में परफेक्ट याद रखिएगा बच्चों, ये बहुत बार आ चुका है। चार डिग्री सेंटीग्रेड। बारह सौ सत्तानवे प्रत्यास्थ प्रभाव के लिए अधिकतम है। प्रत्यास्थ प्रभाव होता क्या है? इलास्टिक इफेक्ट क्या होता है कि वह इफेक्ट इस पर वस्तु सबसे पहले टूट जाए, पहले जाए, और सबसे पहले कौन टूट सकता है? कांच टूटता है, इसलिए कांच। बारह सौ अठानवे कॉपर, स्टील, कांच और रबर को प्रत्यास्थता के क्रम के बढ़ते क्रम में लिखिए। तो सबसे कम किसका होता है? कांच का। कांच कहाँ है? अच्छा रबर नहीं रखा है, रबर भी ऑप्शन में है। तो सबसे पहले बच्चों रबर का फर्स्ट नंबर पे, दूसरे नंबर पे कांच का। भाई रबर तो आएगी नहीं, इलास्टिक में ही नहीं आती, रबर तो इलास्टिक के अंदर ही नहीं आती है, तो रबर सबसे कम इलास्टिक मानी जाएगी। फिर बच्चों कॉपर का, कॉपर थर्ड नंबर पे और स्टील फोर्थ नंबर पे, स्टील फोर्थ पे, फिर कॉपर थर्ड पे, फिर कांच और रबर। दिल्ली पढ़ लो, रबर को इलास्टिक नहीं मानते, याद रखना। बारह सौ निन्यानवे आपको यंग मॉडुलस कॉफिशिएंट दे रखा है एम जी एल बटे pi R square into L. M G को डबल कर दें तो यंग मॉडुलस पर क्या प्रभाव पड़ेगा? कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा कि यह मेटल पर निर्भर करता है, यह केवल मेटल यानी पदार्थ पर निर्भर करता है बच्चों। यंग मॉडुलस कॉफिशिएंट पदार्थ पर निर्भर करता है, ओनली डिपेंडेबल ऑन मेटल, ये केवल मेटल पर डिपेंड करता है, इसलिए यंग मॉडुलस कोएफिशिएंट बाई रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह सौ, क्या तेरह सौ तक पहुंच गए, मजे आगे बढ़ते चलो ऐसे ही। यदि पृथ्वी का घनत्व चार गुना कर दी जाए, इसकी त्रिज्या आधी कर दी जाए तो हमारा भार हो जाएगा, डेंसिटी हो जाएगी। बच्चों इस मत डेंसिटी नहीं निकालना, डेंसिटी तो चेंज की है, स्मॉल जी, स्मॉल जी होता है capital G M over R square. तो कैपिटल जी मास को लिख सकता हूं मैं चार बटे तीन pi R cube pi R cube into rho बटे आर स्क्वायर. यहां से हमारे पास आर से आ जाएगा, तो हमारे पास जी आ गया, G proportional R into rho आ गया। क्वेश्चन में कहा है कि घनत्व को चार गुना कर दें, इसको तो चार गुना कर दें और त्रिज्या को आधा कर दें, ये डबल हो जाएगा दो गुना, तो वेट हो जाएगा बच्चों चार गुना डबल परिवर्तित डबल हो जाएगा। ये है बच्चों, इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। ये पच्चीस क्वेश्चन हमने किए। मिलते हैं आपसे कल सुबह ठीक सात बजे एक नए मॉक टेस्ट के साथ, एक नए अंदाज के साथ, फिफ्टी मॉक टेस्ट नंबर में नंबर तेरह सौ एक से। जय हिंद दोस्तों।